राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, ज्येष्ठ मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी को अपरा एकादशी या अचला एकादशी के नाम से जाना जाता है। अपरा एकादशी का बड़ा महात्म्य है। मान्यता है कि इस एकादशी के व्रत का पुण्य अपार होता है और व्रती के सारे पाप नष्ट हो जाते हैं। पद्म पुराण के अनुसार इस एकादशी का व्रत करने से मनुष्य भवसागर से तर जाता है और उसे प्रेत योनि के कष्ट नहीं भुगतने पड़ते। कहते हैं, जो विधि पूर्वक अपरा एकादशी का व्रत करता है उसके सभी कष्ट दूर हो जाते हैं और उसे सुख समृद्धि और सौभाग्य की प्राप्ति होती है। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार इस व्रत को करने से न सिर्फ भगवान विष्णु बल्कि माता लक्ष्मी भी प्रसन्न होती हैं और अपने भक्त का घर धन धान्य से भर देती हैं। अपरा एकादशी व्रत में भगवान त्रिविक्रम की विधि विधान से पूजा की जाती है। भगवान त्रिविक्रम भगवान विष्णु, भगवान विट्ठल और भगवान बालाजी तीनों का रूप माने जाते हैं। अपरा का अर्थ होता है अपार। इस अनुसार यह कहा जाता है कि इस दिन व्रत करने से अपार धन दौलत और धर्म की प्राप्ति होती है। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार इस दिन व्रत रखने से पूरे संसार में मान सम्मान की प्राप्ति होती है। सभी तरह के पापों और कष्टों से प्राणी मुक्त हो जाता है। दोस्तों, इस साल अपरा एकादशी का व्रत 18 मई दिन सोमवार को रखा जाएगा। एकादशी तिथि प्रारंभ होगी 17 मई की दोपहर बारह बजकर बयालीस मिनट पर और समाप्त होगी 18 मई की दोपहर तीन बजकर आठ मिनट पर। इसलिए व्रत 18 मई को रखा जाएगा और व्रत का पारण 19 मई को किया जाएगा। व्रत का पारण यानी कि व्रत खोलने का समय। व्रत खोलने का शुभ मुहूर्त है 19 मई की सुबह पाँच बजकर अट्ठाईस मिनट से सुबह आठ बजकर बारह मिनट तक। एकादशी व्रत का पारण द्वादशी तिथि समाप्त होने से पहले कर लेना चाहिए। द्वादशी तिथि समाप्त होगी 19 मई की शाम पाँच बजकर इकतीस मिनट पर। अपरा एकादशी पर भगवान विष्णु जी के साथ साथ धन की देवी माँ लक्ष्मी की भी विशेष रूप से पूजा की जाती है। भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी जी के साथ साथ बलराम जी की भी पूजा का विधान है।
एकादशी व्रत और पूजन विधि। एकादशी का व्रत रखने वालों को एकादशी व्रत के नियमों का पालन दसवीं तिथि से ही करना चाहिए। दसवीं तिथि के दिन केवल एक समय भोजन करें। दसवीं तिथि के दिन सूर्यास्त के बाद भोजन ना करें और ब्रह्मचर्य का पालन करें, भोग विलास से दूर रहें। दसवीं तिथि के दिन मांस, लहसुन, प्याज, मसूर की दाल, तेल आदि निषेध वस्तुओं का सेवन नहीं करना चाहिए।
दसवीं तिथि पर रात को अच्छी तरह कुल्ला करके सोना चाहिए, जिससे अन्न का कोई अंश मुंह में ना रह जाए। एकादशी पर सूर्योदय से पहले उठना चाहिए। एकादशी पर दातून या ब्रश नहीं करना चाहिए। आप चाहें तो नींबू, जामुन या आम के पत्ते लेकर चबा सकते हैं और उंगली से कंठ को साफ कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखें एकादशी पर पत्ते तोड़ना वर्जित माना जाता है, अतः स्वयं गिरा हुआ पत्ता लेकर आप इसको चबा सकते हैं। यदि यह संभव ना हो तो पानी से बारह बार कुल्ला करें, फिर स्नान आदि करें। स्नान करने के बाद स्वच्छ पीले रंग के वस्त्र धारण करें। इसके बाद अपने मंदिर की सफाई करें। भगवान जी की प्रतिमाओं को स्नान कराएं और स्वच्छ वस्त्र पहनाएं। भगवान जी की जो तस्वीर हो उन्हें गीले साफ कपड़े से पोंछकर साफ करें। आपके मंदिर में लड्डू गोपाल, भगवान श्री कृष्ण या विष्णु भगवान जी की प्रतिमा हो तो उन्हें पंचामृत से स्नान कराएं। इसके बाद उन्हें पीले रंग के वस्त्र पहनाएं और उनका श्रृंगार करें। पंचामृत यानी कि दूध, दही, घी, शहद और चीनी, इनसे आप भगवान जी को स्नान कराएं। इसके बाद भगवान जी के सामने एक शुद्ध घी का दिया जलाएं और एक सुगंधित धूपबत्ती जलाएं। दिए को सीधे जमीन पर ना रखें, क्योंकि ऐसा दिया अपूर्ण माना जाता है। दिए के नीचे आप कोई छोटी कटोरी या प्लेट रख सकते हैं। दिया जलाने के बाद सबसे पहले भगवान श्री गणेश का पूजन करें। भगवान श्री गणेश को कुमकुम से तिलक करें और उन्हें पीले रंग के पुष्प अर्पित करें और दूर्वा अर्पित करें। इसके बाद भगवान विष्णु माता लक्ष्मी जी का पूजन करें। भगवान विष्णु माता लक्ष्मी जी को पीली हल्दी या फिर पीले चंदन से तिलक करें। इसके बाद भगवान जी को आप पीले रंग के पुष्प अर्पित करें। अब भगवान विष्णु माता लक्ष्मी जी का ध्यान करें और भगवान विष्णु जी के द्वादश मंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप करें। इसके बाद आपको इस प्रकार प्रण करना चाहिए कि आज मैं चोर, पाखंडी और दुराचारी मनुष्यों से बात नहीं करूंगा और ना ही किसी का दिल दुखाऊंगा। रात्रि को जागरण कर कीर्तन करूंगा। भगवान विष्णु जी का स्मरण करते हुए प्रार्थना करें और कहें कि हे त्रिलोकीनाथ, मेरी लाज आपके हाथ में है, अतः मुझे इस प्रण को पूरा करने की शक्ति प्रदान करें। आज मैं आपका व्रत और पूजन करूंगा।
इस तरह संकल्प लेने के बाद आप एक जल का लोटा भर के मंदिर में रखें। इसके बाद भगवान विष्णु जी को फल और मिष्ठान का भोग लगाएं। आज के दिन पीले रंग के मिष्ठान का भोग अवश्य ही लगाएं। फिर भगवान विष्णु जी के महामंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय का कम से कम 108 बार जाप करें। इसके बाद हो सके तो विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें और गीता जी का भी पाठ करें। आज के दिन श्री भागवत जी का पाठ करना भी बहुत ही शुभ होता है। अब जय माँ लक्ष्मी जय माँ लक्ष्मी का 108 बार जाप करें। आज के दिन यथाशक्ति भगवान विष्णु माता लक्ष्मी जी का पूजन करें। आज के दिन एकादशी की कथा को अवश्य ही सुनें, तभी आपकी व्रत और पूजा पूर्ण होगी। इसके बाद भगवान श्री गणेश, भगवान विष्णु, माता लक्ष्मी जी की आरती करें। आरती करने के बाद भगवान जी से अपनी सभी गलतियों की क्षमा मांगे। भगवान जी से प्रार्थना करें कि वह सभी पापों और कष्टों से आपको मुक्ति दिलाएं। भगवान जी से अपनी मनोकामना पूर्ण करने की भी प्रार्थना करें। पूजन करने के बाद पूजन के समय जो आपने जल भर के रखा है उससे भगवान सूर्यदेव को अर्घ्य दें, यानी कि भगवान सूर्यदेव को जल चढ़ाएं। सुबह इस तरह पूजन करने के बाद संध्या के समय आप भगवान विष्णु माता लक्ष्मी जी का पूजन अवश्य करें। भगवान श्री गणेश, भगवान विष्णु माता लक्ष्मी जी की आरती करें और व्रत की कथा को सुनें। एकादशी के दिन रात्रि जागरण का विशेष महत्व होता है। एकादशी के रात्रि को भगवान जी के सामने दीपक जलाकर भगवान जी का भजन कीर्तन करना चाहिए। अगर आप रात्रि में भजन कीर्तन नहीं कर सकते तो भगवान विष्णु जी के महामंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय का यथाशक्ति जाप करें। एकादशी के दिन भगवान विष्णु जी को भोग में तुलसी दल अवश्य ही अर्पित करें, क्योंकि तुलसी दल के बिना भगवान विष्णु जी भोग स्वीकार नहीं करते। लेकिन ध्यान रखें कि एकादशी के दिन तुलसी के पत्ते नहीं तोड़े जाते, इसलिए आप एकादशी से एक दिन पहले ही तुलसी के पत्ते तोड़कर रख लें, या फिर आपने भगवान जी को जो पहले तुलसी के पत्तों का भोग लगाया है उन्हें वापस पानी से धोकर आप उनका भोग लगा सकते हैं। एकादशी का व्रत रखने वालों को अन्न का सेवन नहीं करना चाहिए। अन्न जैसे कि दालें, चावल, गेहूं, बेसन आदि। व्रत रखने वाले सादा नमक भी ना खाएं। व्रत में केवल सेंधा नमक यानी कि व्रत के नमक का ही सेवन करें। सरसों के तेल का भी सेवन ना करें। एकादशी के दिन अशुद्ध द्रव्य से बने पेय भी ना पिएं, जैसे कोल्ड ड्रिंक, एसिड आदि डाले हुए फलों के डिब्बाबंद रस को भी ना पिएं। दो बार भोजन ना करें। दिन में केवल एक समय ही भोजन करें। भोजन भी आपको सूर्यास्त से पहले ही करना है। सूर्यास्त के बाद कुछ भी ना खाएं।
एकादशी के दिन व्रत रखने वाले व्रत में सभी प्रकार के फल और सभी प्रकार के ड्राई फ्रूट्स खा सकते हैं। व्रत में कूटू और सेंधा के बने भोज्य पदार्थ भी खा सकते हैं। आलू खा सकते हैं, दूध पी सकते हैं, चाय कॉफी भी पी सकते हैं। व्रत में फल अथवा घर में निकाला हुआ फल का रस अथवा थोड़े दूध या जल पर रहना विशेष लाभदायक होता है। व्रत के तीनों दिन यानी कि दसवीं, एकादशी और द्वादशी के इन तीनों दिनों में कांसे के बर्तन में भोजन ना करें। मांस, प्याज, लहसुन, मसूर, उड़द की दाल, चने की दाल, शाक और तेल आदि का सेवन ना करें और अधिक जल का सेवन भी नहीं करना चाहिए। हो सके तो व्रत के पहले दिन दशमी को और दूसरे दिन द्वादशी को हविष्वान यानी कि जौ, गेहूं, मूंग, सेंधा नमक, काली मिर्च, शर्करा और गौघृत आदि का एक बार भोजन करें। फलहारी को व्रत में गोभी, गाजर, सलजम, पालक, कुल्फा का साग इत्यादि का सेवन नहीं करना चाहिए। प्रत्येक वस्तु का भगवान जी को भोग लगाएं और तुलसी दल को छोड़कर भोग लगी हुई चीजों को ही ग्रहण करना चाहिए। एकादशी के दिन जुआ, निंद्रा, पान, पराई निंदा, चुगली, चोरी, हिंसा, क्रोध तथा झूठ नहीं बोलना चाहिए। इन चीजों से दूर रहना चाहिए। एकादशी के दिन बाल ना धोएं, बाल ना काटें, नाखून ना काटें और दाढ़ी मूछ भी ना बनवाएं। द्वादशी पर सूर्योदय से पहले उठकर एकादशी की तरह ही पूजन करें। फिर भगवान जी से व्रत में हुई सभी गलतियों की क्षमा मांगें। इसके बाद सूर्यदेव से भी सभी गलतियों की क्षमा मांगकर सूर्यदेव को अर्घ्य दें। भगवान जी को भोजन का भोग लगाएं। फिर हो सके तो किसी ब्राह्मण को भोजन कराएं और दक्षिणा दें। इसके बाद ही भोजन करके व्रत को खोलें। एकादशी पर जो व्रत नहीं भी रखते उन्हें भी चावल का सेवन नहीं करना चाहिए, तामसिक चीजों का सेवन नहीं करना चाहिए और ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करना चाहिए। इस दिन यथाशक्ति दान करें, किंतु स्वयं किसी का दिया हुआ अन्न कदापि ग्रहण ना करें। द्वादशी पे अगर आप किसी ब्राह्मण को भोजन नहीं करा सकते तो आप भगवान जी को भोग लगाकर भोजन निकालकर गौ माता को खिला दें। इसके बाद अपना व्रत खोलें। इस विधि से एकादशी व्रत और पूजन करने से भगवान विष्णु माता लक्ष्मी जी की असीम कृपा हमेशा बनी रहती है और व्रत और पूजा का पूर्ण फल प्राप्त होता है। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक करें, हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को Subscribe करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe.
घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए और हमसे जुड़े रहिए।